तो हाँ मैंने finally attack on titan season 4 का part 3 खदम कर दिया है और इस वीडियो में मैं अपना opinion बताने वाला हूँ कि अभी तक मुझे attack on titan कैसा लगा और अकर तुम्हें कैसे इंसान हो जो कि anime नहीं देखता तो क्या तुम्हें ये anime देखना चाहिए या नहीं अब देखो अगर बात करें attack on titan की story की तो हाँ इस anime की story को देखके तो आप definitely impressed होने वाले हो और confused भी अब देखो इस anime की storyline इतनी detail है कि तुम्हें छोटी से छोटी चीजों के बारे में बताया जाता है और यही चीज attack on titan की world building को बड़िया बनाती है Hollywood में game of thrones को काफी जाते recognize किया जाता है एक अच्छी storyline और world building के लिए और मैं यह चीज़ कहना चाहूंगा कि attack on titan दोनों ही मामलों में game of thrones को पीछे छोड़ देता है अब example के लिए game of thrones का episode 1 ले लो episode बढ़िया तो है मगर audience को उतना जादा connect नहीं कर पाता वही पर attack on titan के first episode की ending देखने के बाद तुम खुद को episode 2 देखने से रोक नहीं पाओगे इतना जादा engaging है यह anime जब भी walls पर titan attack करते हैं तो तुमें एक terror feel होता है titans का लेकिन वही पर जब game of thrones में white walkers के entry होती है तो वह terror feel नहीं होता जबकि titans 2D characters है और game of thrones live action तो हाँ overall attack on titan ने मुझे अभी तक बहुत ही जादे impress किया है अब वह चाहिए story हो action हो या characters यह anime साइज चीज़ों में बाजी माल लेता है मगर हाँ attack on titan अपने art rated होने का वह फायदा नहीं उठा पाता जो